हेलो स्टूडेंट्स, हैप्पी नवरात्रा। आज हम लोग PROFIT LOSS का बहुत इंपॉर्टेंट सेक्शन, जिसे क्वेश्चन रहेगा ही, NTPC का एग्जाम हो, SSC का एग्जाम हो, या स्टेट का एग्जाम हो, या BANKING का एग्जाम हो, आप competitive exams की तैयारी कर रहे हो तो इस क्वेश्चन से बच नहीं सकते हो। और अगर आज का क्लास सही रूप से कर लिया पेन और कॉपी लेकर तो छूटेगा नहीं। क्लियर है? तो कौन सा आखिर वो क्वेश्चन है जिसके लिए सर ये बोले कंफ्यूजिंग क्वेश्चन होता है और हम लोग उसमें लगे रहते हैं, लेकिन आज के बाद यह कंफ्यूजन दूर हो जाएगा। तो देखते हैं आज के क्लास में CONCEPT क्या है कि दो वस्तुओं को क्रमशः आर वन परसेंट और आर टू परसेंट लाभ या हानि पर बेच दिया गया हो तो क्या होगा। विक्रय मूल्य नहीं दिया हुआ है कि समान है कि असमान है। क्या कह रहा है, आर वन परसेंट और आर टू परसेंट लाभ हो या हानि हो बेच दिया जा रहा है। तो ऐसे केस में आप डायरेक्ट क्या कर सकते हो, तो आप सेलिंग प्राइस का रेशियो निकाल सकते हो, S P one by S P two, तो सीधा हंड्रेड प्लस सी पी तो रहेगा ही, hundred plus R one percent by C P two into hundred plus R two. अगर ये वन है तो ये भी वन, ये भी वन। एस पी पूछ रहा है तो सी पी के साथ, सी पी वन के साथ हंड्रेड प्लस आर वन और सी पी टू के साथ hundred plus R two. R one मतलब पहला प्रॉफिट या लॉस परसेंट, आर टू मतलब दूसरा प्रॉफिट या लॉस परसेंट। क्लियर है? आगे देखें, पहले CONCEPT हम लोग देखते हैं क्या कह रहा है। यदि दो वस्तुओं का सेलिंग प्राइस समान हो, अब देखो एसपी सेम है, इसको हम लोग कैसे लिख सकते हैं कि सर पहला एसपी बराबर दूसरा एसपी, और एसपी क्या होता है तो CP one into hundred plus profit percent. अब ये कंफ्यूजन नहीं रहना चाहिए सर अगर लॉस होता तो, तो अगर लॉस होता तो यहाँ माइनस एल कर देते। समझ में आया? और this is equal to CP two into hundred plus वो प्रॉफिट वन परसेंट है तो ये प्रॉफिट टू परसेंट। सेलिंग प्राइस बराबर सीपी के साथ जब भी रहेगा, नींद में भी रहो सीपी के साथ तो हंड्रेड प्लस प्रॉफिट परसेंट। अब सीपी वन, ये जो सीपी टू इधर आएगा तो बाई सीपी टू बराबर क्या होगा, तो हंड्रेड प्लस पी टू तो है ही, देखो दूसरे के घर गया तो उल्टा, अपने साथ था तो पहले में देखा साथ में ठीक था, तो 100 plus P two by hundred plus P one percent. इससे क्या हुआ, हमारा कॉस्ट प्राइस का रेशियो मिल जाएगा। अगर क्वेश्चन कहेगा कॉस्ट प्राइस का रेशियो बताओ तो निकल जाएगा। कब? जब एसपी समान है। एसपी समान तो सीपी का यानी कॉस्ट प्राइस का रेशियो क्या होगा, तो ये होगा 100 plus P two by hundred plus P one. बाद वाला ऊपर, पहले वाला नीचे। अगला देखें फिर कॉन्सेप्ट क्या कह रहा है। एक वस्तु को x परसेंट लाभ पर और दूसरे वस्तु को y परसेंट लाभ पर अगर बेचा जा रहा है, ठीक है, तो पहला सीपी क्या होगा, 100 प्लस वाई, और दूसरा क्या होगा, 100 प्लस एक्स, यानी बाद वाला ऊपर। अभी जो हम लोग देखे कि कॉस्ट प्राइस का रेशियो पूछ रहा है तो बाद वाला 100 प्लस बाद वाला ऊपर, 100 प्लस पहले वाला नीचे। आगे देखें, एक वस्तु को x परसेंट लाभ पर एवं दूसरा वस्तु को y पर, ये तो हम लोग देख लिए। अगला देखें, जब दो वस्तुओं का एसपी समान हो, हम लोग पढ़ चुके हैं एसपी सेम, और एक को x परसेंट लाभ और दूसरे को x परसेंट हानि, अलग अलग वाला हम लोग देख लिए, P1 percent, P2 percent या R1 percent, R2 percent. अभी जो हम लोग कॉन्सेप्ट देखे वो अलग था। यहाँ क्या है, पहला भी x परसेंट लाभ और दूसरा x परसेंट हानि। पिछले वीडियो में हम लोग इस पे क्वेश्चन देख चुके हैं, अगर जिनको डाउट्स हो पीछे जाकर के देख लेना। तो ऐसे केस में हमेशा हानि होगा और वो हानि क्या होगा, एक्स स्क्वायर बटा सौ। मान लो 20 परसेंट लाभ और 20 परसेंट हानि हो तो हानि परसेंट 20 स्क्वायर बटा सौ। 10 परसेंट लाभ 10 परसेंट हानि हो तो 10 स्क्वायर बटा सौ, ये हानि परसेंट होगा। अब देखो ये क्या कॉन्सेप्ट है। आज हम लोग वैसे वैसे क्वेश्चन का कॉन्सेप्ट लेके आए हैं जैसे क्वेश्चन रहेगा तो थोड़ा डाउट्स कंफ्यूजन दूर करने की कोशिश करना। यदि किसी वस्तु को एक बार बेचा जाए और पुनः खरीद लिया जाए, कई बार ऐसा चीज होता है कि जरूरत पड़ने पर मैंने बेच दिया और पुनः या तो दूसरा वाला बेच दिया तो हम खरीद लिए, दूसरा जितना में बेचेगा हम तो उतने ही में खरीदेंगे। तो ऐसा भी क्वेश्चन आता है कि एक विक्रेता 1800 में एक घड़ी खरीद कर 20% लाभ पर बेचा।
अब दूसरा यानी ग्राहक, उसे ग्राहक को जरूरत पड़ गया पैसे का, उसने 10% हानि पर विक्रेता को वापस कर दिया। जरूरी नहीं कि 10% हानि पर, कभी लाभ परसेंट भी हो सकता था। तो ऐसे क्वेश्चन को ध्यान से देखेंगे। क्या कर रहा है, 1800 में खरीद कर 20% लाभ पर बेचा, तो पहले इसका सेलिंग प्राइस निकाल लेते हैं कितना होगा, क्योंकि इसका कॉस्ट तो दिया हुआ है, कॉस्ट प्राइस कितना है 1800, तो सेलिंग प्राइस इसका क्या होगा 1800 गुना एसपी बराबर CP into hundred plus profit percent by hundred. ये फॉर्मूला हम लोग जानते हैं कि एसपी बराबर सीपी के साथ कौन, तो 100 प्लस PROFIT परसेंट बाई 100। काट दें दो जीरो, बारह अठे छियानवे, बारह नौ, बारह कहीं बारह नौ इक्कीस, इक्कीस सौ साठ। मतलब विक्रेता जो है इक्कीस साठ में बेचा, तो जो खरीदा वो इक्कीस साठ में खरीदा। आप जितना में बेचोगे मैं उतने ही में खरीदूंगा। अब मैंने फिर आपको लॉस पे बेच दिया, तो मैंने तो मेरा तो क्रय मूल्य इक्कीस सौ साठ है, तो अब मैंने आपको यानी ये खरीदता कितना में है, अब सीपी इक्कीस साठ इंटू सौ माइनस कितना परसेंट है, दस परसेंट हानि है, इक्कीस साठ इंटू नब्बे बटा सौ, दो जीरो नौ छक चौवन, नौ इकाई नौ पाँच चौदह, नौ दूना अठारह एक उन्नीस। मतलब मैंने बेचा था यानी या आपने बेचा था इक्कीस साठ में और खरीद रहे वापस उन्नीस चौवालीस में, तो आपका प्रॉफिट क्या होगा, तो दस में से चार घटा छः, पाँच से चार एक, इक्कीस से उन्नीस दो, दो सौ सोलह। तो आपका प्रॉफिट परसेंट क्या होगा, आपका प्रॉफिट परसेंट इस उन्नीस चौवालीस पे नहीं निकलेगा, दो सौ सोलह आपने खरीदा था, लगाया था कितना, अठारह सौ इंटू हंड्रेड, काट दो, अठारह का अठारह, अठारह दूना छत्तीस, बारह परसेंट। कुछ लोग गलती से नीचे ये उन्नीस चौवालीस लिख देते हैं, जबकि आपका क्रय मूल्य, ये तो बीच में लेन देन अलग से हुआ, आपका क्रय मूल्य आप तो खरीदे थे कितने में, अठारह सौ में, इसलिए नीचे क्या जाएगा अठारह सौ। एक बार और, आपने बेचा 1800 गुना 120 बट्टा सौ यानी 2160। फिर वापस इक्कीस साठ गुना नब्बे बट्टा सौ, इतने में आप खरीद रहे हो उन्नीस चौवालीस। इस लेन देन में आपको दो सौ सोलह रुपये का नफा हुआ, लाभ हुआ। तो ये लाभ परसेंट दो सौ सोलह बटा पूंजी तो आपका कॉस्ट प्राइस तो अठारह सौ ही था इंटू हंड्रेड। आगे देखें, अच्छे से क्वेश्चन को देखना। लाभ या हानि वस्तु के विक्रय मूल्य के रूप में दिया है, वस्तु के विक्रय मूल्य तो जरूरी नहीं है वस्तु के विक्रय मूल्य के रूप में रहे, क्रय मूल्य के भी रूप में हो सकता है। क्या लिखा है, बारह बेचने पर एक विक्रेता को तीन के विक्रय मूल्य के बराबर लाभ होता है। ये फोकस यहां करना है, विक्रय मूल्य के बराबर। कुछ क्वेश्चन में ये क्रय मूल्य के बराबर रहता, कुछ क्वेश्चन में विक्रय मूल्य के बराबर रहेगा, तो वैसे ही सोचना पड़ेगा। क्या लेंगे ऐसे केस में, जब विक्रय मूल्य के बराबर है तो माना कि विक्रय मूल्य, ये लिखने की आवश्यकता नहीं है, माना एक का विक्रय मूल्य एक रुपया। एक क्यों माने, तो बारह का बारह रुपया, अब बेच रहा है मतलब एसपी बारह, और तीन के विक्रय मूल्य के बराबर लाभ है यानी प्रॉफिट तीन, एक का एक रुपया तो बारह का बारह रुपया तो तीन का तीन रुपया। लेकिन प्रॉफिट परसेंट क्या होता है, तो ये होता है profit by CP into hundred percent. हमको सीपी चाहिए नीचे, तो नहीं है तो सीपी बना लो, तो बारह में से तीन घटा दोगे, ये सीपी कहां से आया, बारह से तीन घटा दिया। क्लियर। अब प्रॉफिट परसेंट क्या होगा, तो तीन बटा नौ गुना सौ यानी तैंतीस पूर्णांक एक बटा तीन परसेंट। एकदम एक से दो लाइन में बनेगा। कैसे लिखेंगे आगे से, ऐसे बारह बेचने पर एसपी बारह, तीन के विक्रय मूल्य के बराबर प्रॉफिट, प्रॉफिट तीन, सीपी घटा दिया नौ, प्रॉफिट परसेंट तीन बटा नौ गुना सौ। है ना, बहुत आसान, कंफ्यूजिंग था ना, मानना अलग से पड़ता था, अब हम लोग देखने के साथ मान सकते हैं। इस पर एक दो क्वेश्चन और हम लोग प्रैक्टिस कर लेते हैं, देखते हैं।
50 संतरे बेचने पर 5 के एसपी के बराबर लाभ होता है। आपको बताना है पी परसेंट और लॉस परसेंट ज्ञात करें। 20 वस्तु बेचने पर 4 के सीपी के बराबर लाभ होता है। देखने में दोनों क्वेश्चन सेम है, लेकिन यहां एसपी के बराबर लाभ था, यहां सीपी के बराबर लाभ है। ध्यान देना, अंडरलाइन मैंने कर दिया, इसलिए मैं बोलता हूं कॉपी बनाओ, कॉपी में अंडरलाइन करो, हाईलाइट्स करो। और एक और ले ले, 25 वस्तु बेचने पर 5 के सीपी के बराबर लॉस होता है। मान लो ये तीन क्वेश्चन अलग से हम लोग और देख रहे हैं। कैसे सोचेंगे कि सेकेंडों में बनने लगे और गलत ना हो। तो एसपी के बराबर है तो एसपी मान लेना, माना एसपी 50 का 50, 5 के एसपी के बराबर लाभ है, प्रॉफिट 5, सीपी क्या होगा, 50 से 5 घटा लो 45। प्रॉफिट परसेंट अगर पूछ रहा है तो 5 बटा सीपी इंटू 100। दूसरे में देखें, 20 बेचने पर 4 के सीपी के बराबर, अब सीपी पर डिपेंड कर रहा है, अब सीपी मानेंगे तो 20 का सीपी 20, यानी इस टाइप का क्वेश्चन कहां डिपेंड किया, ये जो लाभ या हानि जो है किस पर डिपेंड कर रहा है।
तो लाभ है, प्रॉफिट कितना? चार। अच्छा, प्रॉफिट परसेंट क्या होता है? तो profit by CP into hundred percent होता है। और इस क्वेश्चन में प्रॉफिट भी है, सीपी भी है, हम एसपी क्यों निकालेंगे? तो आंसर क्या होगा? चार बटा बीस गुना सौ परसेंट। समझ में आया? अगला है पच्चीस वस्तु बेचने पर पांच के सीपी के बराबर लॉस होता है। देखो फिर पांच के सीपी के बराबर लॉस है, तो हम लोग सीपी मानेंगे। सीपी कितना? पच्चीस, लॉस कितना? पांच, लॉस परसेंट कितना? पांच बटा पच्चीस गुना सौ। तो देखने के साथ क्वेश्चन से सॉल्व हो रहा है, सेकेंडों में सॉल्व हो रहा है, जो क्वेश्चन कंफ्यूजिंग था और इंपॉर्टेंट है। तो अगर समझ में आता है तो लाइक और कमेंट्स तो करना ही, ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स के बीच में शेयर करना कि मैं लगातार आपको वीडियो दे पाऊँ। अगर व्यूज़ अच्छा रहता है, शेयर अच्छा होता है, सब्सक्रिप्शन अच्छा रहता है, तो हम लोग का भी मन और भी नए नए क्वेश्चंस को लेकर आने को होता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का आ, अच्छा से अच्छा ट्रिक क्या होगा वो लेकर हम लोग आते हैं। तो कोशिश ये करो कि गुरु दक्षिणा वही होगा कि ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें अपने फ्रेंड्स के बीच, और कमेंट लाइक वो तो करेंगे ही। अब देखें, यदि खरीदने का रेट दिया हो तो और बेचने का रेट निकालना हो, फिर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आज के क्लास में इंपॉर्टेंट तो है ही। खरीदने का रेट दिया है और बेचने का रेट निकालना है, तो वैसे केस में खरीदने का रेट दिया है तो सीपी जो होगा बराबर ऊपर में रुपीज लिखेंगे, रुपीज एन है तो एन, और नीचे क्वांटिटी, एक ही दर से कितना खरीदा, कितना के दर से खरीदा, तो ये ही हो जाता है सीपी। और हम लोग को ये फॉर्मूला याद है कि सीपी के साथ जब भी होगा तो हंड्रेड प्लस प्रॉफिट परसेंट होगा, और एसपी के साथ जब भी होगा तो सौ होगा। एसपी देखना सौ लिखना, सीपी देखना हंड्रेड प्लस प्रॉफिट परसेंट लिखना। समझ में आ रहा है? आगे देखें, पांच रुपए में आठ की दर से नींबू खरीद कर, खरीद रहा है किस रेट से? पांच में आठ, पांच रुपया में आठ की दर से।
बहुत अच्छे से समझ में न आए तो क्वेश्चंस को लिख करके क्वेश्चन भी लिखो, तो क्वेश्चन पे जितना टाइम हम देंगे वो समझ में उतना ज्यादा आएगा। तो पांच रुपया में आठ की दर से खरीद कर किस दर से बेचा जाए कि बीस परसेंट का लाभ हो। ये एक बहाना है कि क्वेश्चन लिखें तो इनफैक्ट उतना देर हम क्वेश्चन को सोचते हैं, हमारा माइंड सोचता है, और एक बार माइंड में अगर बैठ गया तो फिर नहीं निकलता है। तो मैंने क्या बताया था, सीपी निकाल लो, ऊपर में रुपीज लिखो, रुपीज पांच है और डिवाइडेड बाई आठ की दर है, आठ से भाग दे दो, ये क्या हो गया, सीपी हो गया। अब बीस परसेंट का लाभ है, सीपी के साथ ऊपर में सौ जो प्रॉफिट परसेंट बाई हंड्रेड कटेगा, बीस से ये छः, बीस से ये पाँच, पाँच पाँच कैंसिल, छः बटा आठ और कटेगा तीन बटा चार, यानी रुपीस तीन में चार की दर से बेचना होगा। हो गया ना, सेकेंडों में जवाब दे दिए, पढ़ने के साथ सेकेंडों में जवाब हम लोग दे दिया। आगे देखें, पांच रुपया प्रति दर्जन की दर से नींबू खरीद कर खरीद रहा है, किस दर से बेचे कि पचास परसेंट का लाभ हो। प्रति दर्जन, एक दर्जन में पता होगा ही कितना होता है, बारह। तो सीपी पहले निकाल लो, रुपीज पांच बटा बारह, पचास परसेंट का लाभ है तो गुना एक सौ पचास बटा सौ, पचास से ये कटेगा, काट दो, तीन चार, पचास से तीन, सॉरी ये दो, तीन से ये चार, पांच बटा आठ, मतलब रुपीज पांच में आठ की दर से। ऊपर रुपीज रहता है, हमेशा याद रखना, ऊपर में क्या रहता है, रुपीज आठ की दर से बेचना होगा। मैं कॉन्सेप्ट लिख दे रहा हूं, लेकिन जरूरी नहीं कि आपको इतना लिखना पड़े।
अगला देखें, यदि बेचने वाला रेट दिया, अभी तक खरीदने वाला था, सीपी था, अब हम लोग देख रहे हैं कि बेचने वाला है, तो हम लोग फिर फॉर्मूला एक बार लिखें कि सीपी के साथ कौन, तो 100 प्लस प्रॉफिट परसेंट, और एसपी के साथ कौन, तो इंटू 100 परसेंट। तो अगर बेचने वाला रेट है तो देखो एन बाई टू तो रखेंगे ही और ऊपर में 100 रखेंगे। क्यों? क्योंकि ये तो एसपी है और एसपी के साथ 100 होता है। पांच रुपए में चार की दर से बेचने पर तुरंत ऊपर में रुपीज, देखो एक ही तरीके एक ही कॉन्सेप्ट से चल रहा है, रुपीज पांच बट्टा चार, ये कौन हो गया, ये एसपी हो गया बेचने पर। और जैसे ही एसपी हुआ तो गुना सौ, आप बट्टा नीचे एक सौ पच्चीस, पच्चीस परसेंट लाभ है, पांच से पच्चीस चार कट गया वन बाई वन, यानी रुपीज एक में एक, एक में एक खरीदा, अब पांच में चार बेच रहा है। अगला देखो, पांच रुपए में आठ की दर से बेचने पर, लेकिन ये क्या कह रहा है, एक बेचने वाला रेट दिया हो तो दूसरा बेचने वाला रेट निकालना है। मतलब एक बेचने वाला दिया हुआ है, बेचने वाला मतलब एसपी दिया हुआ है, तो एसपी लिख ही लेते हैं, ऊपर में रुपीज पांच और नीचे में आठ, ये एसपी हो गया। और एसपी के साथ क्या होता है, सौ होता है, ये भी लिख दे रहा है। पहले बीस परसेंट की हानि है तो अस्सी लिख दिया, अब ये क्या बन गया सीपी। फिर आगे कह रहा है किस दर से बेचा जाए कि बारह परसेंट का लाभ हो, ये अब सीपी हो चुका है, तो ऊपर में एक सौ बारह बटा सौ, सौ सौ कट जाएगा, सोलह पचे अस्सी, सोलह सते एक सौ बारह, पांच पांच कैंसिल, रुपीज सात बटा आठ, मतलब सात रुपया में आठ की दर से। इतना ये समझने के लिए लिखाया। अब क्वेश्चन एग्जाम में अगर बना रहे हो तो सीधा पांच रुपया तो ऊपर रुपीज बटा आठ, बीस परसेंट हानि है उल्टा जाएगा नीचे अस्सी, बारह परसेंट लाभ है एक सौ बारह, काट दिया सात बटा आठ, यानी सात रुपये में आठ। देखो कितना टाइम लगता था ना, कितना आसानी से बनने लगा। अगला क्वेश्चन देखो, एक रुपया में बारह की दर से कांच की गोली बेचने पर बेचा एक रुपया में तो एक बटा बारह लिख लिया, बारह परसेंट की हानि होती है, नीचे सौ में से बारह घटा के अट्ठासी लिख दो, बत्तीस परसेंट का लाभ चाह रहा है एक सौ बत्तीस, बस चवालीस दूना अट्ठासी, ये तीन, तीन से ये चार, यानी रुपीस वन बाई एट, यानी एक रुपये में आठ की दर से।
तो आज की क्लास में हम लोगों ने वैसे CONCEPT को देखा जो बहुत इंपॉर्टेंट है और आसानी से सेकेंडों में जवाब दे सकते हैं। अगर दिक्कत हो पॉज करके पहले देखना एक बार दो बार, और भी दिक्कत हो तो कमेंट बॉक्स में जा करके जिस टाइप के क्वेश्चन का डिमांड हो आप डिमांड करेंगे, फिर धीरे-धीरे हम अगले क्लास में उसको ध्यान में रखते हुए कुछ और क्वेश्चंस प्रैक्टिस कराएँगे। ठीक है, धन्यवाद, गुड नाइट।